नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इंडियन एयरफोर्स ने तिरासी तेजस एम के वन ए के लिए डील की है, लेकिन उससे पहले तेजस एम के वन के लिए भी डील हो चुकी है, जो कि 40 एयरक्राफ्ट के लिए है। इसमें से 20 आईओसी लेवल के यानी कि इनिशियल ऑपरेशनल क्लियरेंस वाले थे और 20 FOC लेवल वाले यानी कि फाइनल ऑपरेशनल क्लियरेंस वाले तेजस फाइटर जेट थे। तो अभी दोस्तों पांचवें और छठे FOC लेवल के तेजस ने हवा में पहली बार उड़ान भरी है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों कल पहली बार हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने पांचवें यानी कि S P twenty one F O C standard के तेजस एम के वन की उड़ान भरी और साथ ही एस पी ट्वेंटी टू यानी कि छठे एफ ओ सी Standard के तेजस एम के वन की सफलतापूर्वक उड़ान भरी। और S P twenty one aircraft को राजीव जोशी जो कि एक रिटायर्ड इंडियन एयरफोर्स के पायलट हैं, उन्होंने उड़ाया क्योंकि वे यहाँ पर चीफ टेस्ट फ्लाइंग पायलट हैं। और S P twenty two aircraft को किसी और पायलट ने उड़ाया। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि ये फाइनेंशियल ईयर खत्म होने वाला है, तो ऐसे में एस पी ट्वेंटी थ्री यानी कि इससे अगले वाला तेजस एयरक्राफ्ट जो कि एफ ओ सी लेवल का होगा, उसकी भी पहली उड़ान के प्रयास किए जा रहे हैं और माना जा रहा है ये अगले महीने तक तैयार हो जाएगा। और दोस्तों ये भी थोड़ा जल्दबाजी में इसलिए किया गया है क्योंकि फाइनेंशियल ईयर खत्म होने वाला था। हालांकि दोस्तों अभी इनको पाँच से सात दिन आगे और भी लगने हैं जब इनके ऊपर पेंट किया जाएगा और उसके बाद में नेक्स्ट मंथ में ये फाइनली इंडियन एयरफोर्स को दे दिए जाएंगे। एस पी ट्वेंटी वन ने सुबह के दौरान अपनी पहली टेस्ट फ्लाइट कंप्लीट की और एस पी ट्वेंटी टू ने दोपहर के दौरान अपनी पहली टेस्ट फ्लाइट कंप्लीट की। और ये दोस्तों एक basic pre delivery in flight check होता है जो कि 35 से 40 मिनट की सोर्टी होती है। दोस्तों दो नए एयरक्राफ्ट की एक ही दिन के अंदर उड़ान होना बहुत ही बड़ी बात है, क्योंकि आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन के चलते इनके काम के अंदर बहुत ज़्यादा डिले हो गई थी, लेकिन अब फिर से इन्होंने एक बार स्पीड पकड़ ली है। हालांकि इसका टारगेट आठ एयरक्राफ्ट के लिए था, लेकिन अभी पांच ही एफ ओ सी Standard के एयरक्राफ्ट की मैन्युफैक्चरिंग कंप्लीट हो सकी है। और अभी एच ए एल इस टारगेट को पूरा करना चाहता है और इसी साल के अंदर यानी 2021-22 के फाइनेंशियल ईयर के अंदर 10 एयरक्राफ्ट डिलीवर करना चाहता है। माना जा रहा है सितंबर 2022 के बाद में 18 L C A Tejas M K one twin seat जो कि एक ट्रेनर एयरक्राफ्ट होंगे, उनका भी निर्माण शुरू हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों Tejas M K one A single seat की मैन्युफैक्चरिंग शुरू हो जाएगी, जिसका ऑर्डर अभी एरो इंडिया 2021 के दौरान दिया गया था और तिहत्तर फाइटर जेट बनाए जाने हैं। तो ऐसे में दोस्तों तेजस की स्पीड पकड़ ली गई है और ये समय के हिसाब से ही डिलीवर कर दिए जाएंगे। धन्यवाद, जय हिंद।